हेलो मेरे प्यारे प्यारे viewers, welcome to my channel mom's cooking Kala. मैं फिर आ गई हूँ एक न्यू रेसिपी लेकर आपके लिए। आज है डिफरेंट रेसिपी। आज मैं लेकर आई हूँ मूंग masoor की दाल की भपोरियाँ रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए हमने ली है एक कटोरी दाल, आधी कटोरी मूंग की दाल और आधी कटोरी masoor की दाल, लाल masoor ली है। इसे भिगो दिया था मैंने। आप इसे चार से पाँच घंटे भिगो सकते हैं। चार से पाँच घंटे भिगोने के बाद में आप इन्हें ऐसे पसा लीजिएगा। फिर उसके बाद में मैंने मिक्सी जार में इसे धो के वॉश करके डाल लिया है और इसमें मैंने ऐड करे हैं एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक, एक चम्मच मिर्च पाउडर और एक चम्मच chat masala और एक चम्मच ज़ीरा भुना हुआ पाउडर। ये मैंने ऐड कर दिया है इस मिक्सी जार में दाल के साथ में। इसके अंदर डाल दूँगी मैं सारे पाउडर मसाले और अच्छे से मिक्स कर लूँगी। अच्छे से मिक्स कर दिया है मैंने इसे और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके, इसमें पानी ज़्यादा ऐड नहीं करना है वरना दाल बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी, हम उसकी भपोरियाँ नहीं बना पाएंगे। तो थोड़ा पानी ऐड करना है सिर्फ। पानी की क्वांटिटी मैं आपको दिखा रही हूँ मैंने कितना पानी ऐड किया है इसके अंदर। देखिए मैंने सिर्फ इसका हाफ पानी यूज़ किया है, इतने छोटे इसका मेजरमेंट का मैंने हाफ पानी लिया है और मैंने इसका पेस्ट रेडी कर लिया है। और इस पेस्ट को अब मैं निकाल लूँगी बाउल में और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। देखिए ये इसका बैटर इतना गाढ़ा होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा गाढ़ा। अब मैंने रख लिया है ऑयल, कढ़ाई रख के इसमें ऑयल डाल दिया है मैंने और ऑयल को अच्छे से गर्म करके, refined oil को अच्छे से हीट करके मैं इसमें अब बनाऊंगी अपनी भपोरियाँ। छोटी छोटी भपोरियाँ बनाते रहना इसे। इसे स्टीम करके भी बनाते हैं, मैं वो वीडियो भी आपके साथ बहुत जल्द शेयर करूंगी। और इसे फ्राई करके भी बनाते हैं इसकी सब्ज़ी। तो आज मैं फ्राई करने वाली भपोरियों की सब्ज़ी भी दिखा रही हूँ आपको बना के। नेक्स्ट टाइम मैं आपको स्टीम वाली भी दिखाऊंगी। इसकी छोटी छोटी सी भपोरियाँ तोड़ के और मैं इन्हें अच्छे से फ्राई कर लूँगी। मीडियम गैस पे इन्हें फ्राई करना है ताकि ये अंदर और बाहर दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाएं। बहुत delicious लगती हैं। इन्हें आप स्नैक्स के तौर पे भी खा सकते हैं, स्नैक्स में भी पकौड़ों की तरह से खा सकते हैं चटनी के साथ में, उसमें भी बहुत delicious लगती हैं ये खाने में। और इनकी सब्ज़ी भी रेडी कर सकते हैं।
तो देखिए इस तरीके से छोटी छोटी सी भपोरियाँ बना लेना है और अच्छे से इन्हें होने देना है, जल्दी इन्हें नहीं पलटना। ये अपने आप कढ़ाई पे से ऊपर आ जाती हैं अपने आप। देखिए बहुत ईज़िली इन्हें पलट सकते हैं, ईज़िली इन्हें चला सकते हैं। तो देखिए अपने आप ये कढ़ाई पे से ऑयल पे से ऊपर आने लगी हैं और अब इन्हें चला लेंगे और ऐसी करके इन्हें ब्राउनिश सेक लेंगे। अगर आपका सब्जियाँ खाने का दिल नहीं कर रहा है, सब्जियाँ बनाते या खा खा के दिल भर गया है, ऊब गया है, तो आप इस तरीके से दाल की पकौड़ियाँ, भपौरियाँ बना के देखिए। इसकी सब्जी बहुत delicious बनती है और बहुत टेस्टी होती है खाने में। इसी तरीके से मैं अपनी बाकी की भपौरियाँ भी बना लूँगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो और अगर मेरी आपको आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, share करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा और सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरीके से बाकी की भपोरियाँ भी सारी मैं एक एक करके बना लूँगी। आप चाहें तो इसके अंदर हरी मिर्च और प्याज भी चॉप करके डाल सकते हैं, ये आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग हो सकता है, जैसा आपको पसंद हो। तो मैंने अब इन्हें फ्राई करने रख दिया है और मैंने ये लिया है मसाला ग्रेवी रेडी करने के लिए मैंने लिए है एक प्याज, टमाटर, लहसुन और इसका मैं पेस्ट रेडी कर लूँगी और अदरक लिया था, इसका मैं पेस्ट रेडी कर लूँगी। ये मेरी भपौरियाँ हो गई हैं, इन्हें मैं निकाल रही हूँ। तो मैंने अब अपना पेस्ट रेडी कर लिया है मसाले का और ये लिए हैं मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी देगी मिर्च पाउडर और डेढ़ चम्मच नॉर्मल मिर्च पाउडर, डेढ़ चम्मच नमक और कुछ हरी मिर्चें कट की हुई। मसाले आप कम ज़्यादा कर सकते हैं।
इसमें से कढ़ाई में से मैंने ऑयल कम कर दिया है, इसमें मैंने सिर्फ डेढ़ चम्मच ऑयल छोड़ा है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक चम्मच ज़ीरा। और अपना अब पीसा हुआ पेस्ट रेडी कर दूँगी, डाल दूँगी, इसमें ऐड कर दूँगी। चलाना है इसे। और साथ के साथ जो मैंने मसाले अपने पाउडर मसाले निकाले हैं प्लेट में, वो सारे इसमें ऐड कर दूँगी। और अच्छे से अब इसका मसाला भूनना है। मैं अपनी हर वीडियोस में बोलती हूँ कि जितनी अच्छे से आपका मसाला भुना हुआ होगा, आपकी सब्ज़ी उतनी ही delicious बनेगी। मेन टेस्ट जो आता है सब्ज़ी में मसाले से ही आता है। अगर आपका मसाला कच्चा रह जाएगा तो आप कितनी भी अच्छी सब्ज़ी बना लीजिए, उसका टेस्ट नहीं आएगा। अच्छे से चला चला के मसाला भूनना है जब तक आपका ऑयल ऊपर ना आने लग जाए। और अगर मसाला लगने लगता है तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते रहिए। ऐसे चला चला के आपको मसाला भूनना है अच्छे से। देखिए मेरा ऑयल ऊपर आने लगा है। चलाते रहना है ऐसे। मेरा अच्छी तरीके से मसाला भुन के रेडी हो चुका है। अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी अपनी भपौरियाँ। इन्हें डाल के अच्छे से मिक्स करूँगी मसाले में, अच्छे से चलाऊँगी। और अब इसमें ऐड किया है मैंने हाफ बॉटल पानी, आधा लीटर मैंने पानी इसमें ऐड किया है। पानी इसमें ज़्यादा ही डाला जाता है थोड़ा, क्योंकि ये पानी ऑब्ज़र्व करती हैं बाद में, तो आप थोड़ा पानी ज़्यादा डालिएगा क्योंकि ये पानी पीती हैं। और अब इन्हें ढक के मैं पकने दूँगी।
बीच में ओपन कर करके ऐसे चलाना है। मेरी बड़ियाँ बन के रेडी हो गई हैं, पपौरियाँ बन के रेडी हो गई हैं। तो इन्हें मैं सर्व कर लूँगी। आप भी बनाइएगा, ट्राई कीजिएगा इससे। आपके घर में सबको पसंद आएँगी, ये बहुत delicious बनती हैं।